अनुसूचे जाती और जन जाती के आरक्षन में क्रीमी लेर को लेकर सुप्रिम कोट के फैसले के विरोध में आज भारत बंद का अवाहन किया गया है दलेत और आदिवासी संगठनों ने कई शेहरों में प्रदशन करके अपना विरोध जताया है और गोरकपुर से लेकर बिजनौर, हापपुड, आगरा, संभल और भदोई समेट कई शेहरों में प्रदशन हुआ है आरक्षन बचाओ को लेकर दलेतों ने प्रदशन किया आगरा में हातों में नीला जंडा लेकर प्रदशन किया गया भारत बंद को लेकर पुलिस अलर्ट मोड पर है और शेहर शेहर प्रदशन कारी जुलूस निकाल कर अपना विरोध जता रहे हैं दलेत संगठनों के साथ अलग-अलग राज्यों में कई राजनेतिक दलों ने भी भारत बंद का समर्थन किया है तो तस्वीरे आपको दिखा रहे हैं भारत बंद का मिला जुला असर दिखाए दिया है उत्तर प्रदेश के छे शेहरों की ये तस्वीरे आप देख रहे हैं और आरक्षन में कोटा में कोटा के विरोध में आरक्षन बचाओ संगष समिती ने आज भारत बंद का एलान किया हाल ही में सुप्रिम कोट ने राज्य सरकार को SCST आरक्षन में क्रीमी लेयर बनाने की अनुमती दी है और इस फैसले का मकसद सबसे जादा जरूरत मंद लोगों को आरक्षन देने को प्राथमिक्ता देना है लेगिन अलग-अलग सामाजिक और राजनितिक संगठनों ने इसका कड़ा विरोध किया है भारत बंद का SP, BSP और आजाद समाज पार्टी ने समर्थन किया समाजवादी पार्टी के पदाधिकारी कारे करता और नेता भारत बंद में शामिल है वह कॉंग्रेस, आरजडी, जेमेम समित कई पार्टी ने भारत बंद का समर्थन किया है भारत बंद को देखते हुए जैपुर समित राजस्तान के चार जिलों में स्कूल बंद है की बीजेपी, कॉंग्रेस और अन्य पार्टियां आरक्षन विरोधी शड़ेंत्र करके निश्प्रभावी बना कर इसको खत्म करना चाहती है क्रीमी लेयर को लेकर सुप्रीम कोट के निर्ने के खलाफ लोगों में रोश है उन्होंने कहा कि S.C.S.T. के साथी O.B.C. समाज को भी आरक्षन का मिला समवेधानिक हक इन वर्गों के सच्चे मसीहा बाबा साइब भीमराव आमबेडकर के अनवरत संघर्ष का परिणाम है जिसकी अनिवारिता और समवेधन शीलता को भाजपा, कॉंग्रेस और अन्य पार्टियां समझ कर उसके साथ कोई भी खिलवार ना करें भारत बंद को लेकर अखिलेश यादव ने कहा कि आरक्षन की रक्षा के लिए जन आंदोलन एक सकारात्मक प्रयास है ये शोर्षित वंचित के बीच चेतना का नया संचार करेगा और आरक्षन से किसी भी प्रकार की छेड़खानी के खलाप जन शक्ती का एक कवच साबित होगा शांतिपून आंदोलन लोकतांत्रिक अधिकार होता है बाबा साहिब भीमराव अंबेटकर जी ने पहले यागार किया था कि संविधान तबी कारगर सावित होगा जब उसको लागू करने वालों की मनशा सही होगी सत्ता सीन सरकारे ही जब दोकादड़ी घपलों घोटालों से सम्विधान और सम्विधान द्वारा दिये गए अधिकारों के साथ खिलवाड करेंगी तो जनता को सड़कों पर उतरना होगा जन आंदोलन बेलगाम सरकार पर लगाम लगाती है उधर भारत बंद को पक्षी पाटियों के समर्थन पर केंद्री मंत्री जैन चौधरी ने कहा कि ये सुप्रिम कोट का फैसला था सरकार अपना रुख साफ कर चुकी है प्रदशन करना लोक तंतर का अधिकार है और चर्चा के लिए सीधे आपको लिए चलते हैं हमारे सयोगी हमें त्राणा हमारे साथ गाजयबाद से जुड़ रहे हैं और साथ ही कामिर कुरेशे भी हमारे साथ जुड़ रहे हैं हमारे सयोगी सबसे पहले गाजयबाद का रुख करते हैं अमित वहां इस बंद का किस प्रकार असर देखने को मिला और संगठनों का क्या कहना है प्रदशन यहां किया जा रहा है लगाटार यहां पर जो है संगठन आए जा रहे हैं बसपा सपा और अन्य दलों ने इसका समर्थन किया है जो लोग है उनसे भी चाल लेते हैं और बात कर लेते हैं मैं आपसे जाना चाहूंगा आप रोध में यहां पर आए हैं कि किया मांगे किस तरह आपकी मांगे वह ладно चाहिए यहां पर भारत बन आज आपने आवाण की आए का यह आघ रहा है कि पर पर दोब्स मांगे क्या है आपके आपके किस मांगों लेकर आपए यहां जो आरक्षर का मुद्दा चल रहा है कि वरगी करण जो हो रहा है है समिदान की कौपी आपने हाथ में ली हूइ हैं मुझे बताइएगा क्या आपको लगता है कि क्या आपको लगता है कि क्या गलत कराएं कि मांगे अगर आपने हमको छांट दिया क्रीम लेयर में तो यह लोगों कि बांगे कोटा विदिन कोटा का विरोध कर रहे हैं जैसा आदेश सुप्रेम कोट ने दिया था उसको लेकर अलग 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 जगा प्रदशन कर लोग करते हुए नजर आ रहे हैं सीधा आगरा करूख करेंगे कामिर कुरेशी हमारे साथ हैं कामिर लोगों से बात करिए किस तरह ले रहे हैं वो अभी तो सुप्रेम कोट का फैसला है बिल्कुल देखिए क्रीमी लेयर को लेकर आगरा में सीधी समाज के लोगों के बारा जरूर प्रदेशन किया गया है लेकिन आगरा की जो पुलेस है वो अलट मूर में थी सरकों पर लोग जरूर उत्रे लेकिन रूर डाइवर्ट कर दिया गया है इस समय तस्वीर आपको दिखा देते हैं हम दिला मुख्याले पर हैं कुछी देर पहले यहां पर हजारों की संख्या में भीड़ थी यहां पर पुलिस ने चुनिंदा लोगों को अंदर एंट्री दी और जो ग्यापन था वो यहां पर लेकर उनको रवान गी दी अलगी शांदी पूर्वग यहां पर प्रदेशन हुआ बात करने के लिए हमाई था डी सीपी सिटी आग्रा के सूरज राय जी हैं उनसे बात करें सर्थ किस तरीके का प्रदेशन पूरा था और किस तरीकी की कारवाई की गई थी और क्या पुलिस का काम देखिए आज पत्रक लिए जा रहे हैं जो मेमोरेंडम थे वो प्राप्त किये जा रहे हैं पूरे उत्तर प्रदेश में इस्थिती नियंतरण में हैं कहीं भी कोई अपरिये घटना के सूचना नहीं है जहां तक डेप्लाइमेंट का सवाल है हम लोगों ने 245 कमपनी पी-ए-सी आठ कमप प्रदेश में इस्थितने भी जिले के सिविल पुलिस बल हैं राजपतित अधिकारियों के साथ वो लगतार भ्रमनशील हैं सभी संगठनों के महतुकून व्यत्तियों से वार्ता हो चुकी है और सबने ये आश्वस्त किया है कि इस दवरान किसी भी तरकी करवड़ी नहीं होगी साथी साथ इन इस तरह के आयोजनों में कुछ अपद्रवी तत इसका मौके का फायदा उठा के गरबड़ी करना चाहते हैं ऐसे लोगों पे भी हमारी सतर्क तृष्टी है और हमारी फूट पे ट्रोलिंग चल रही है हमने ड्रोन सीसी टीवी तथा वीडियोग्राफ हैं प्रदेश की जनता को कि कानून बिवस्था किसी भी स्थिती में बिगणने नहीं दी जाएगी और इसमें हमें आम व्यत्तियों का सहयोग भी मिल रहा है सभी तर जगहों पे बाजार त्यादी खुले हैं आम जन जीवन सामाने रूप से चल रहा है धन्यवाद तो आपको तस्वीर दिखा रहे हैं किस सरा आरक्षन में कोटा विदिन कोटा का विरोध चल रहा है ऐसे मेहतियात के तौर पर सभी शेहरों में पुलिस अलर्ट पर है चपे चपे पर पुलिस की तैनाती है कोई अप्रिये घटना नहोने पाए उसके मुकमल इंतिजाम किय हैं SP, BSP और आजाद समाच पार्टी ने इसका समर्थन किया है और सीदे अब आपको आगरा लिए चलते हैं कामिर कुरेश्य हमारे साथ हैं जी कामिर क्या तस्वीर आगरा से जी बिल्कुत देखें तस्वीर आपको दिखा दें जिला मुख्याले की ये तस्वीर है और यहां बतार ने याप लेकिन उसके साथ ही साथ यहाप पुलिस को पहले से ही अलर्ट मूर्ट में कर दिया गया था और साफ आदी दे दिया गया था कि जिला मुख्याले के अंद मांगों को चुनिंदा लोग हैनं को नम उनको जरूर इनकारी के लिए घ्यापन तो देष भर में आच भारत बंद का वहाहन किया है SP, BSP और आजाद समाच पार्टी ने भारत बंद का समर्थन किया लेकिन मेरट में वालमी की समाच के लोगों ने भारत बंद का विरोज जताया मेरट से निखिल अगरवाल की रिपोर्ट दिखा दें लेकर जहां आज भारत बंद की कॉल की गई है सपा, बसपा और आसपा तीन दल इसको समर्थन कर रहे हैं वहीं कुछ लोग आज भारत बंद के खिलाव भी आये हैं यह मेरट का कमिश्री चुराया है जहां पर लोग नारेबाजी कर रहे हैं और यह लोग यह कह रहे हैं कि भारत बंद नहीं होना चाहिए जो आरक्षन में वश्ता है जो ऐसा सुप्रीम कोर्ट ने किया है वैसा ही होना चाहिए और सुप्रीम कोर्ट और सरकार की जज़ेकार भी कर रहे हैं यह बताब आज मुद्दा है किस मुद्दे को लेकर आपाए है मुद्दासर यह है कि हम आपके शैनल के माध्यम से माने योगी जी से कहना चाहते हैं कि जो आरक्षन का सुरुवाद हुई है और वालमी की समाज में पूरे देश के अंदर एक खुशी और हर्च का विशे है हम चाहते हैं हारक्षन हमें लागू हमारे लिए चुँकि अब तक का जो अधिकार हमारा गया है वो आगे ना जाए और यह जो बंद है हम इने कहना चाहते हैं कि आपने 78 वर्ष आपने आरक्षन का लाब लिया है अब सोते ही आपको घर बैठ जाना चाहिए अब सोप्रीम कोर्ट ने मैं फैसला दिया है जिसके लिए आज गुर् Previously भारत बंद के अलान किया गया है कि आप उनके साह है या अलग नैसा यह बंद का आवन क्या है जिन लोगों हम इसका ब्रोध करने हम चीज़ को दिश्कार कर कि सरकार को क्या करना चाहिए आपका मनतब भी क्या है सरकार किस तरह से इसको करेगा एक अगस दो हजार चोबिस को जो सर्वोच निया ले की साथ सदस्कंड पीट ने जो फैसला दिया है अनुसुच जाती अनुसुच जन जाती की आरक्षान से उपेचित जातियों के लिए जो फैसला दिया है वो फैसला माने प्रदान मंत्री नरेंद्र मोहती जी के उस नारे को सार्थक कर रहा है जो नारा उन्होंने दिया कि सबका साथ सबका विकास तो सबका विकास होने का समय आ गया है माने सर्वोच ने आये लेके सादेश के अनुसार उदर पट्ना में भारत बंद के दोरान प्रदशन कर रहें लोगों पर पुलिस ने लाठी चारच किया दलित संगठनों ने सडक पर प्रदशनी भी कि गई बिहार में पट्ना समेथ कई शेहरों में भारत बंद का व्यापक सर देखने को मिल रहा है दर्भंगा से लेकर मोतिहारी, शेकपुरा, पूनिया और रंगाबाद आरा और रहाना बाद गया कई जगा बाजारों को बंद करवा दिया गया और पुलिस को हलका लाठी चार्ज करना पड़ा प्रदर्शनकारियों को खदेडने के लिए उसको हलका बल प्रयोग करना पड़ा